एक बड़ी इंटरेस्टिंग सी प्रॉब्लम डिस्कस करते हैं। मान के चलते हैं मेरे पास एक मोबाइल है और इस मुझे मोबाइल को इलेक्ट्रिक फील्ड रेडिएशन से बचाना है, ठीक है। फॉर एग्जांपल आप एक मूवी के हीरो हो और आपको ये जो मोबाइल मिला है इसको आपको रेडिएशन से बचाना है। तो इलेक्ट्रिक फील्ड रेडिएशन से बचाने का सबसे आसान तरीका जो ऑलरेडी हम लोग पहले डिस्कस कर चुके हैं, आप लोगों ने पढ़ा होगा ऑलरेडी, डिस्कस नहीं किया मैंने लेकिन आपने पढ़ा होगा। हम लोग क्या करेंगे, इसको एक कंडक्टर के अंदर, एक स्फेरिकल कंडक्टर के अंदर, कंडक्टिंग स्फीयर के अंदर इसको रख देंगे। और ऐसे केस में हम क्या देखेंगे कि हम एक रूल जानते हैं जो कि हमने ट्वेल्थ क्लास की फिजिक्स में पढ़ा होगा कि कोई भी कंडक्टिंग स्फीयर है उसके अंदर नेट इलेक्ट्रिक फील्ड जीरो होती है, यानी कि वहाँ पे कोई रेडिएशन एंटर नहीं कर सकता। और ऐसे केस में इस पूरे प्रोसेस को हम लोग कह देंगे इलेक्ट्रिक shielding. यानी कि अगर इस मोबाइल को मुझे इलेक्ट्रिक फील्ड रेडिएशन से बचाना है तो मैं इसे क्या करूँगा, एक कंडक्टिंग स्फीयर के अंदर रख दूंगा। सिंपल सा चीज़ है, कोई बड़ा कॉम्प्लिकेटेड रॉकेट साइंस नहीं है। लेकिन अगर मैं आपसे यही प्रॉब्लम को थोड़ा सा और मॉडिफाई कर दूं, मैं कहूँ सेम मोबाइल है लेकिन अब की आपको magnetic फील्ड रेडिएशन से बचाना है इस मोबाइल को, ठीक है, ये एक इंपॉर्टेंट चैलेंज है। नाउ अगर मैं आपसे कहता हूँ कि आप इस मोबाइल को magnetic फील्ड रेडिएशन से कैसे बचाओगे, तो उस बचाने के प्रोसीजर को हम लोग कहेंगे magnetic shielding. और यही हमारा आज का लेक्चर है। बहुत ही इंटरेस्टिंग लेक्चर होने वाला है, आप लोगों को सही में मज़ा आ जाएगा, एक बहुत अच्छी फीलिंग आएगी इस लेक्चर को समझ के, क्योंकि एक नई चीज़ आपको जानने को मिलेगी कि हम लोगों ने magnetic के बारे में सारे लेक्चर कंप्लीट कर लिए। ये एक एडिशनल लेक्चर है जो कि आपके कोर्स के बाहर का है, लेकिन ये बड़ा ही इंटरेस्टिंग लगा। जब मैं इसको खुद पढ़ रहा था तो मुझे भी ये बहुत इंटरेस्टिंग लगा, तो मैंने सोचा क्यों ना एक आपके लिए इस लेक्चर को तैयार कर लिया जाए। तो देखिए और समझिए इसको, क्योंकि कभी भी हो सकता है आपको ज़रूरत पड़ जाए, हो सकता है आप किसी रॉ की एजेंसी में आगे चल के काम करो और आपको कुछ ऐसा shielding जैसा काम करना पड़े, बचना पड़े या चीज़ों को छुपाना पड़े, तो ये बहुत काम आने वाला लेक्चर है। चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले अगर हम लोग बात करते हैं magnetic shielding का मतलब क्या होता है, ठीक है। तो shielding की अगर हम बात कर लेते हैं तो shielding का काम क्या होता है, प्रोटेक्शन प्रोवाइड करना फ्रॉम एक्सटर्नल फील्ड और रेडिएशन, यानी कि एक्सटर्नल फील्ड या रेडिएशन जो भी है उससे हमारे सिस्टम को रेडिएशन से बचाना। तो सबसे पहले अगर हम shielding की बात कर लें तो भैया ये हमें क्या करता है, प्रोटेक्शन प्रोवाइड करता है किसी भी एक्सटर्नल फील्ड या रेडिएशन से। तो आईओपीजी समझ में आ गई, कोई, कोई बड़ी चीज़ नहीं है। तो जैसा कि आपने देखा होगा ना कि जैसे हम लोग कहते हैं कैप्टन अमेरिका की शील्ड, तो वो शील्ड का काम क्या होता है, वो किसी भी एक्सटर्नल अटैक से बचाना, ठीक है। तो वैसे ही यहाँ पे shielding का मतलब क्या होता है, किसी भी एक्सटर्नल फील्ड या रेडिएशन से, क्योंकि हम लोग कैप्टन अमेरिका की बात नहीं कर रहे हैं, हम लोग electrical engineering की बात कर रहे हैं। तो shielding का मतलब आई होप समझ में आ गया होगा। तो magnetic shielding का क्या मतलब हुआ, magnetic shielding का मतलब होगा कि magnetic फील्ड कह लो या magnetic एक्सटर्नल रेडिएशन कह लो, उससे अपनी डिवाइस को प्रोटेक्ट करना। Such system is known as magnetic shielding. तो अगर हम बात करते हैं यहाँ पे magnetic फील्ड रेडिएशन की कि एक magnetic फील्ड रेडिएशन पड़ रहा है और ये हमारे पास मोबाइल है, तो ऐसे केस में अगर हमें इस मोबाइल को इस magnetic फील्ड रेडिएशन से बचाना, अगर हम इसको बचा पाए तो that is what we called magnetic shielding. यानी कि अगर हम इस तरीके का एक घेरा क्रिएट कर पाएँ और ये जितना भी magnetic फ्लक्स या magnetic रेडिएशन हमारे डिवाइस पे आ रहा है और इसको मैं अगर इस तरीके से साइड कर दूं, ठीक है, यानी कि सारा रेडिएशन पास हो पर हमारी डिवाइस जो है वो इंटैक्ट रह जाए, वो बची रह जाए, and this process is known as magnetic field radiation, sorry magnetic shielding. Clear हो गया यहाँ पे। तो magnetic shielding समझ में आ रहा होगा किस तरीके से काम करना चाहिए, मतलब ये हमारा एक डिजायर्ड फीचर है। Okay, so this is what we called magnetic shielding. Now अगर हम बात करते हैं प्रिंसिपल्स ऑफ Magnetic Shielding के, तो प्रिंसिपल समझ लो कि भाई है क्या, हमारे पास नॉर्थ एंड साउथ पोल है और हमने उसके बीच में अपना मोबाइल रखा है, तो ऑब्वियस सी चीज़ है ये फ्लक्स कुछ इस तरीके से मूव करता हुआ इस नॉर्थ से निकल के साउथ के अंदर एंटर कर जाएगा। नाउ अगर हम क्या करें, अगर हम इस मोबाइल के आसपास एक इस तरीके का एक, एक मटेरियल प्लेस कर दें, एक ऐसा मटेरियल जो कि सॉफ्ट magnetic कोर का बना हुआ हो, यानी कि अगर हम अपने मोबाइल को एक सॉफ्ट magnetic कोर मटेरियल के अंदर रख दें, उसके घेरे के अंदर, तो ऐसे में क्या होगा, ऐसे में ये जो पर्टिकुलर फ्लक्स जो उस मोबाइल के ऊपर से जा रहा था, अंदर से जा रहा था, वो वहाँ से ना जाके कुछ इस तरीके का पाथ ऑप्ट करेगा। ठीक है, आइए समझ में आ गई। So this is the basic concept of, basic principle of magnetic shielding. Now आप समझते हैं कि ऐसा हुआ कैसे। ठीक, तो सबसे पहले हमने Magnetic Shielding समझ लिया, Magnetic Shielding क्या होता है वो समझ में आ गया। अब हमने ये सीखा कि करना क्या है, हम चाहते क्या है वो सीख लिया। नाउ आप समझते हैं ऐसा हुआ कैसे। तो होता क्या है, अगर हम सॉफ्ट magnetic material की बात करें तो ये जो कोर है, यानी कि ये जो हमने घेरा बनाया है, ये है सॉफ्ट magnetic material का, और जो मोबाइल हमारा जिस स्पेस में रखा हुआ है वो स्पेस है एयर। ठीक, ये दो हो गए। नाउ soft magnetic material जो होता है, इसकी अगर हम permeability की बात करें तो म्यू एफ हो गई, और अगर एयर की बात करें तो म्यू नॉट होती है। ऑलरेडी मैंने पुराने लेक्चर्स में आपसे डिस्कस करा हुआ है काफ़ी डिटेल में। नाउ अगर हम इन दोनों को कंपेयर करें तो हम जानते हैं कि जो, अ, सॉफ्ट magnetic material की जो permeability होती है वो थाउजेंड टाइम से भी ज़्यादा ऊपर, कई ज़्यादा गुना होती है, हज़ार गुने से ज़्यादा होती है as compare to the air. यानी कि अगर हम बात करते हैं सॉफ्ट magnetic material की तो उसकी जो permeability होगी वो बहुत ज़्यादा, हज़ार गुने से ज़्यादा होगी as compare to the air. तो ऐसे केस में क्या होगा, ऐसे केस में जो तुम्हारा सॉफ्ट magnetic material है वो एक लो रिलक्टेंस पाथ ऑप्ट कर, एक ऑफर करेगा कि यानी जैसे हम लोग याद है आप इलेक्ट्रिकल में पढ़ते हैं कि लो रेजिस्टेंस पाथ और हाई रेजिस्टेंस पाथ, उसी तरीके से magnetic सर्किट के अंदर low reluctance path and high reluctance path होते हैं। क्लियर हो गया यहाँ पे, ये चीज़ पता होगी, बहुत बेसिक है। तो जैसा जो काम रेजिस्टेंस करता है इलेक्ट्रिक, अ, सर्किट में, वही सेम काम रिलक्टेंस करता है magnetic सर्किट में। ठीक है, तो अब सॉफ्ट magnetic material जिसकी permeability बहुत ज़्यादा as compare to the air, तो ऐसे केस में जो सॉफ्ट magnetic material है वो बहुत ही लो रिलक्टेंस पाथ ऑफ-, फॉर, अ, ऑफर करेगा। वहीं पे जो एयर है वो क्या है, एक हाई रिलक्टेंस पाथ ऑफर करेगी, यानी कि एयर जो होगी उसका रेजिस्टेंस अगर इलेक्ट्रिकल टर्म्स में बात करें तो रेजिस्टेंस बहुत ज़्यादा होगा, magnetic टर्म्स में बात कर लें तो रिलक्टेंस बहुत ज़्यादा होगा उस पाथ का। क्लियर होगा यहाँ पे, इतनी चीज़ समझ में आ गई, यानी कि एयर का रिलक्टेंस बहुत ज़्यादा और कोर का रिलक्टेंस बहुत कम। ठीक ना, ऐसे केस में होगा क्या कि ये जो तुमने कोर लगाई है, ये आसपास जो तुमने मटेरियल रखा है, घेरा बनाया है सॉफ्ट magnetic material का, ये एक शॉर्ट सर्किट की तरह वर्क करेगा, ये एक लीस्ट रिलक्टेंस पाथ ऑफर करेगा। बात समझ में आ रही? और जैसी लीस्ट रिलक्टेंस पाथ ऑफर करेगा तो सारा फ्लक्स जो मोबाइल के ऊ-, अंदर से जाना चाहिए था सीधा सीधा, वो वहाँ से ना जाके इस तरीके से इस घेरे के अंदर से होता हुआ जाएगा, यानी कि सॉफ्ट magnetic कोर का जो पाथ है वो ऑप्ट करेगा।
बात समझ में आ गई? So this is the simple concept. I hope समझ में आ गया होगा। देखो आप लोग, अब देखो हमने करा क्या, यानी कि जिस भी इंजीनियर ने इसे डिजाइन करा होगा उस, उसको ये बात पता होगी कि जब भी हम एयर को, एयर के अंदर magnetic फ्लक्स सेटअप करते हैं तो कुछ इस तरीके से जाता है। लेकिन वहीं पे अगर हम कोई, आपको याद होगा पुराने लेक्चर्स में मैंने ये चीज़ बताई है कि जैसी इसके अंदर हम लोग क्या करते हैं, इसके अंदर एक magnetic material रख देते हैं, तो ये क्या करता है, आसपास की जो एयर के अंदर जो फ्लक्स जा रहा था उसको भी अपने अंदर से पास कराने लगता है। इससे क्या, क्यों? क्योंकि इसकी permeability बहुत ज़्यादा होती है कंपेयर टू द एयर. तो एयर जो है, एयर वो क्या करती है, एक high reluctance path opt provide करती है फ्लक्स को, जबकि ferromagnetic core low reluctance path provide करता है। ठीक है, तो ऐसे में हम सब जानते हैं कि हर कोई, चाहे वो इलेक्ट्रिक फील्ड हो या फिर magnetic फील्ड, हर कोई लो रिलक्टेंस या फिर रेजिस्टेंस पाथ को ऑप्ट करता है। अगर इलेक्ट्रिक फील्ड है तो रेजिस्टेंस, magnetic फील्ड है तो रिलक्टेंस। ठीक है, तो भाई जब हर कोई लीस्ट रेजिस्टेंस पाथ ऑप्ट करता है तो भाई अगर इसको, इस फ्लक्स की बात करें तो इस फ्लक्स को यहाँ से नॉर्थ से निकल के साउथ में जाना है। अब इसके दो तरीके, एक है ये सीधा सीधा चला जाए और एक है ये वाला पाथ ले जो मैंने बनाया। तो सीधे सीधे अगर जाएगा तो इसको बहुत ज़्यादा रिलक्टेंस फेस करना पड़ेगा। ठीक है, बात समझ में आ रही? और वैसे भी ठीक है, ये क्लियर हो गया यहाँ पे। और वैसे भी ये जो फ्लक्स है इसके पास अपना दिमाग तो होता नहीं है भाई, इसको इनके पास यानी कि ये फ्लक्स का कोई अपना इंटेंशन नहीं है, इमोशंस नहीं है कि नहीं मुझे सर्टेन पर्सन का मोबाइल डैमेज ही करना है। उसका काम क्या है, उसका काम सिंपल सा है कि जहाँ उसे सस्ता रास्ता दिखेगा वहाँ वो निकल जाएगा। फॉर एग्जांपल अगर पानी गिर रहा है और आपको पानी को एक चैनल प्रोवाइड करना है तो आप क्या करते हो, उधर की तरफ स्लोप बना देते हो। तभी आपने देखा होगा कि स्लोप, एक पर्टिकुलर स्लोप बनाए जाते हैं और वो स्लोप घर, जब घर भी अगर आप बनाते हो तो वहाँ पे एक स्लोप रखा जाता है जिससे घर का पानी भी नाली की तरफ फ्लो कर जाए। तो बस बेसिकली पानी हो गया, फ्लक्स हो गया, फील्ड हो गया, सब एक ही कॉन्सेप्ट पे वर्क करते हैं कि जहाँ पे भी उन्हें लो रेजिस्टेंस या लो रिलक्टेंस पाथ मिलता है वहाँ से वो फ्लो कर जाते हैं। तो बिल्कुल वैसा ही। तो हमने क्या करा, हमने अपने मोबाइल को बचाने के लिए क्या कहा कि भाई नॉर्थ से जो फ्लक्स निकल रहा है वो साउथ में जाना चाहिए। तो ऐसे डायरेक्ट ये तो तय है, ये तो मतलब इनएविटेबल है, यानी ये होना तय है कि नॉर्थ से जो निकला हुआ फ्लक्स है वो साउथ में जाएगा, उसे कोई नहीं रोक सकता। तो अब क्या करेंगे, हम कहेंगे ठीक है आपको जाना है तो हम तुम्हें एक चैनल दे दे रहे हैं, उस चैनल से चले जाओ, और वो चैनल देने का काम करता है ये soft magnetic material. So this is the simple and whole strategy. I hope समझ में आ गई होगी कि स्ट्रेटजी है क्या। ना अगर क्वालिटी की बात कर लें तो क्वालिटी जो होगी, अगर हम चाहते हैं shielding हमारी अच्छी हो तो एक तो permeability बहुत अच्छी होनी चाहिए हमारी magnetic material की, ऑब्वियस सी बात है। अगर क्योंकि अल्टीमेटली ये जो फ्लक्स को हम चैनल प्रोवाइड कर रहे हैं, यानी कि जैसे फॉर एग्जांपल इसके पास दो रास्ते हैं ना, एक है एयर और एक है magnetic material. तो जो फ्लक्स है वो हम चाहते हैं कि सारा का सारा इस magnetic material से निकले, तो इसके लिए magnetic material की permeability जितनी ज़्यादा अच्छी होगी एयर के कंपैरिजन में, उतनी ज़्यादा चांस है कि सारा फ्लक्स यहाँ से जाएगा। ये बिल्कुल ऐसा ही है जैसे कि फॉर एग्जांपल अगर ये रेजिस्टेंस है आर वन और ये रेजिस्टेंस है आर टू, इससे समझ लेते हैं, और हम चाहते हैं कि जो हमारा करंट है वो आर वन इस वाले पाथ से जाए, तो हमें क्या करना पड़ेगा, आर वन को कम रखना पड़ेगा, बहुत ज़्यादा कम रखना पड़ेगा कंपेयर टू are to, यानी कि ये जितना कम होगा are to comparison में उतना ज़्यादा करंट यहाँ से जाएगा। तो this is अब कह सकते हैं ये हमारा क्या है, magnetic permeability of magnetic material पर डिपेंड करेगा अल्टीमेटली। क्लियर हो गया यहाँ पे। तो ये हो गया रेजिस्टेंस, यहीं पे इसे रिप्लेस कर दो S one and S two से, तो this is your reluctance. Clear हो गया यहाँ पे। तो हाई permeability होनी चाहिए, थिक सिलेंड्रिकल वॉल्स होनी चाहिए। अब जो तुम शील्ड ले रहे हो वो काफ़ी ज़्यादा चौड़ी होनी चाहिए, थिक होनी चाहिए। ऐसा क्यों? क्योंकि सेचुरेशन की प्रॉब्लम ना आ जाए। भाई अगर शील्ड पतली होगी, यानी कि अगर जो तुम कोर ले रहे हो, यानी कि जो फेरोमैग्नेटिक मेटल की, अगर वो पतली होगी तो थिन होगी, उसका एरिया कम होगा, तो ऐसे केस के अंदर उसके अंदर देखो हम सब जानते हैं कि फेरोमैग्नेटिक मेटल के अंदर लिमिटेड नंबर ऑफ डोमेन्स हैं, तो अगर हम छोटा एरिया की लेंगे, पतली लेंगे, तो डोमेन्स कम होंगी, डोमेन्स कम होंगी तो ईजिली सेचुरेट हो जाएंगी, और सेचुरेट होते ही वो एक हाई रिलक्टेंस पाथ में कन्वर्ट हो जाएंगी। बड़ा इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, यानी कि अगर एक बार कोर, अगर एक कोर तुम्हारी सेचुरेट हो गई तो ये क्या होगा, ये एक हाई रिलक्टेंस पाथ बन जाएगी। क्लियर हो रहा है यहाँ पे। तो इसीलिए हम क्या चाहते हैं, हम ये नहीं चाहते कि हाई रिलक्टेंस पाथ बने, क्योंकि कोर सेचुरेट हो गई तो फिर कोई ऑप्शन नहीं बचेगा, तो एयर से ही जाएगी। तो इसीलिए हम लोग सिलेंड्रिकल वॉल्स को थिक रखते हैं। क्लियर हो गया यहाँ पे। नाउ कॉमनली यूज मेटल की बात कर लें तो भाई हम क्या चाहते हैं, जो जनरली जो मेटल यूज़ होते हैं वो हाई permeability के सॉफ्ट magnetic material होते हैं, जैसे कि soft iron, silicon steel, permalloy। ये तीन बहुत ही कॉमन ऐसे कह सकते हो मटेरियल हैं जिनका इस्तेमाल करा जाता है magnetic shielding प्रोवाइड करने में। ठीक है, तो magnetic shielding जब भी हमें ज़रूरत पड़ती है तो हम इन चीज़ों का इस्तेमाल अपने उस पर्टिकुलर प्रोसेस में करते हैं। नाउ ये जो तीनों हम, ये जो मैंने आपको नाम बताया, these are all ferromagnetic material. ये तीनों के तीनों क्या है, फेरोमैग्नेटिक मटेरियल हैं। इसीलिए magnetostatic shielding, यानी कि जो magnetic shielding की हम बात कर रहे हैं, उसे कभी-कभी हम लोग फेरोमैग्नेटिक shielding भी कह देते हैं। तो आई होप ये चीज़ समझ में आ गई होगी। नाउ अगर हम बात कर लेते हैं shielding फैक्टर की, ठीक, तो effectiveness of shield can be expressed in terms of shielding factor, यानी कि तुम जो shielding कर रहे हो, तुम अपने मोबाइल को बचाने के लिए जो magnetic shielding का सहारा ले रहे हो वो कितनी इफेक्टिव है, ये कौन बताएगा? तो ये डिसाइड होता है shielding फैक्टर से। यानी कि मान के चलते हैं हम मार्केट से दो मटेरियल खरीद के लाए, ठीक, हम कह रहे हैं हमें अपना मोबाइल बचाना है, तो मैं मार्केट से एक मटेरियल एम वन खरीद के लाया हूँ और एक मटेरियल एम टू खरीद के लाया हूँ, और दोनों में अपना मोबाइल रख दिया। अब कौन इन दोनों में से हमारी एम वन हो या एम टू, इनमें से कौन हमारे डिवाइस को बचा पाएगा, इस प्रोसेस को हम लोग कहते हैं, ये कौन डिसाइड करेगा। यानी कि मान के चलते हैं एम वन मटेरियल है, ये एम टू है। अब मेरा मोबाइल तो मैंने दोनों में रख के देखा, किसमें मेरा मोबाइल ज़्यादा सेव है, ये कौन बताएगा, ये डिसाइड करा जाएगा कि shielding किसकी अच्छी है ना, shielding किसकी अच्छी है ये कौन डिसाइड करेगा, ये डिसाइड करेगा shielding फैक्टर। समझ में आ रही बात ये? तो अगर आपने दो मटेरियल खरीद के लाए हो, मोबाइल दोनों में आपने रखना चाह रहे हो, तो कौन सा मटेरियल अच्छा shielding प्रोवाइड करेगा, ये shielding फैक्टर बताएगा। नाउ समझ लेते हैं shielding फैक्टर का फॉर्मूला होता है एस, और एस इक्वल टू होता है बी नॉट अपॉन में बी आई, यानी कि shielding फैक्टर जो होता है वो कौन सा होता है, तो जैसे for example this is our magnetic material जो हम मार्केट से खरीद के लाए हैं, तो इसमें अगर ये हमारी फ्लक्स जो है ये पास हो रहा है इस तरीके से, magnetic फील्ड पास हो रही है, तो यहाँ पे बी नॉट क्या है, ये फ्लक्स डेंसिटी है outside the shield and B I is the flux density inside the shield. I hope ये चीज़ क्लियर हो रही होगी। तो यहाँ पे अगर हम बात कर लेते हैं बी ओ और बी आई की, तो बी ओ जो है ओ ये क्या है, ये आउटसाइड फ्लक्स डेंसिटी है and this I is inside flux density, यानी कि उस शील्ड के अंदर जहाँ पे मोबाइल रखने जा रहे हो उस एयर की, यानी कि उस पर्टिकुलर जगह पे कितनी डेंसिटी एयर इस समय है फ्लक्स की। क्लियर हो गया। तो यहाँ पे इसको लिख लेते हैं, B naught is the outside field density, यानी कि बाहर कितना फ्लक्स डेंसिटी है, और बी आई मतलब इनसाइड फील्ड डेंसिटी। अब कई लोग पूछेंगे कि सर अंदर तो कोई फ्लक्स है ही नहीं, तो ये तो ज़ीरो आएगा। तो भैया ये ज़ीरो जो इनसाइड की जो फ्लक्स डेंसिटी बात हो रही है, ये ज़ीरो कभी नहीं आता है, ये ज़ीरो आएगा जब आइडियल केस ले लोगे, ठीक है। आइडियल केस में एस जो shielding फैक्टर वो इन्फानाइट हो जाएगा जैसे यहाँ ज़ीरो रखोगे, लेकिन एक्चुअली ऐसा नहीं होता है। ये एक तरीके का, क्योंकि आप कितना भी कम कर लो एक आइडियल फेरोमैग्नेटिक मटेरियल नहीं दुनिया में ढूंढ पाओगे। तो इसीलिए क्या होगा, कितना भी अच्छा फेरोमैग्नेटिक मटेरियल मार्केट से ढूंढ के लाओ, कुछ फ्लक्स एयर से पास होगा ही। तो ये मिनिमम होता है, यानी कि अगर हम जितना अच्छा फ्लक्स Magnetic Shielding लगाएंगे उतना ज़्यादा फ्लक्स जो है वो कोर से पास होगा और उतना हमारा मोबाइल सेफ रहेगा। पर आप ये कह लो कि एक भी फ्लक्स लाइन पास नहीं होगी, ये संभव नहीं है, ठीक है। क्लियर हो गया यहाँ पे। तो हम चाहते हैं, यानी कि अगर आइडियली बात की जाए, आइडियली तो हम चाहते हैं कि बी आई ज़ीरो हो, <coughs> सॉरी, हम चाहते हैं कि बी आई ज़ीरो हो और बी नॉट जो है वो कोई भी वैल्यू उसकी रहे। ये हम चाहते क्या है, यानी कि बी आउटपुट से बी आउटसाइड की अगर हम बात करें, आउटसाइड फ्लक्स डेंसिटी, इससे हमारा इतना लेना देना नहीं होता है, क्योंकि बाहर कितनी है उस समय कोई मतलब नहीं है, अंदर कितनी है ये बड़ा इंपॉर्टेंट रखता है। तो आइडियल अगर, आइडियल अगर मैं शील्ड की बात करूँ, magnetic शील्ड अगर आइडियल होगी तो उसका shielding फैक्टर कितना होना चाहिए, इन्फानाइट होना चाहिए, ठीक है। तो हम चाहते हैं कि ये ऐसा हो, लेकिन होता नहीं है। तो inside field density B I, clear हो गया ये वैल्यू। तो अब आइडियल का मतलब हो गया जीरो होनी चाहिए, लेकिन अगर प्रैक्टिकली बात करें तो दिस शुड बी मिनिमम, यानी कि एक मिनिमम वैल्यू होनी चाहिए। तो आई होप ये चीज़ क्लियर हो गई होगी। तो यहाँ पे ये लेक्चर, एक छोटा सा लेक्चर मैंने आपके लिए एक बड़ा इंटरेस्टिंग सा मेरे को लगा था, तो मैंने ये आपके लिए बनाने का सोचा, मुझे लगा आपको पसंद आएगा। अगर आपको पसंद आया है तो आप इसको लाइक कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं। ये बड़ा एक इंटरेस्टिंग सा कॉन्सेप्ट है, ये कह सकते हैं एक एक्सटेंडेड एप्लीकेशन है। तो जो भी हमने अब तक magnetic सीरीज़ पढ़ी है वो लगभग ख़त्म हो चुकी है लास्ट लेक्चर में, और ये जो पर्टिकुलर पार्ट है ये उसका एक एक्सटेंडेड है, ये आपके सिलेबस के बाहर की चीज़ है, लेकिन ये एक बड़ा ही इंटरेस्टिंग कॉन्सेप्ट है। तो हुआ क्या कि अगर आपसे कहा जाए कि अगर आपको अपने मोबाइल फ़ोन को इलेक्ट्रिक रेडिएशन से बचाना है तो उसको हम लोग क्या करेंगे, कंडक्टिंग स्फीयर में रख देंगे। वहीं पे अगर तुमसे कहा जाए कि तुम्हें अपने मोबाइल को magnetic फील्ड से बचाना है तो उसको क्या करोगे, उसको हम रखेंगे एक सॉफ्ट magnetic कोर की shielding प्रोवाइड करेंगे। और ये सॉफ्ट magnetic कोर की shielding में क्या करेंगे, अल्टीमेटली हम लोग एयर का या सॉरी रिलक्टेंस, magnetic फील्ड का रिलक्टेंस पे काम करते हैं। तो रिलक्टेंस हम लोग कम कर देंगे as compare to the air. तो ये एक शॉर्ट सर्किट, बिल्कुल वैसे जैसे इलेक्ट्रिकल सर्किट में हम लोग करते हैं कि करंट को अगर हमें एक पर्टिकुलर पाथ से मूव कराना है तो हम दूसरे पाथ का रेजिस्टेंस बढ़ा देते हैं, या कह सकते हो जिस पाथ से मूव कराना है उसका रेजिस्टेंस कम कर देते हैं। बिल्कुल वही कॉन्सेप्ट, वही लॉजिक हमने यहाँ पे इस्तेमाल करा है। तो आई होप लेक्चर आपको पसंद आया होगा। आपने अपना कीमती समय दिया, उसके लिए धन्यवाद।